हेलो दोस्तों, easy to learn by VRakesh channel पर आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। हम अपने चैनल के माध्यम से बहुत सारे देवी देवताओं के कवच, स्तोत्र आदि सरल करके लाने का प्रयास कर रहे हैं, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा साधकों और नए लोगों को इससे लाभ हो सके। आज हम आप लोगों के लिए श्री वीरभद्र जी का एक बहुत ही गुप्त और अति दुर्लभ महाकवच लेकर आए हैं। श्री वीरभद्र जी भगवान शिव के क्रोधावतार के रूप में जाने जाते हैं। भगवान शिव जब एक बार बहुत ही क्रोधित हो गए थे, तब उन्होंने अपनी जटाओं से वीरभद्र का आवाहन करते हुए इन्हें प्रकट किया था। तो वीरभद्र जी काफ़ी उग्र स्वभाव वाले हैं। जब उन्होंने दक्ष प्रजापति के यज्ञ के समय जब उनके यज्ञ का विध्वंस किया था, तो ब्रह्मा, विष्णु आदि सभी देवता इन्हें रोकने में असमर्थ रहे थे। तो इससे इनकी उग्रता का अंदाज लगाया जा सकता है। पर ऐसा लगता है कि बहुत बहुत सारे परिवार में और बहुत सारी परंपराओं में इनकी गुप्त रूप से पूजन आदि होती है। भगवान शिव के क्रोधावतार के रूप में इनकी पूजन आदि होती है। तो सामान्य साधक को इस तरह के कवच आदि से थोड़ा दूर रहना चाहिए, और अगर आप करते हैं तो गुरु तंत्र आदि के क्षेत्र में जो विद्वान गुरु हैं उनसे परामर्श आदि ले लेना चाहिए और पूजन आदि में बहुत ही सावधानी रखनी चाहिए। इनके बारे में अन्य जानकारी आपको पीडीएफ की फाइल में मिल जाएगी। श्री वीरभद्र महाकवचम। ओम गणेशाय नमः। ओम श्री गुरुवे नमः। ओम नमः शिवाय। पहले विनियोग का मंत्र। विनियोगः अस्य श्री अघोर प्रलय काल हुंकार वीरभद्र महामंत्रस्य संहार रुद्र ऋषि जगती छंदः श्री अघोर प्रलय काल हुंकार वीरभद्रो देवता ह्रां बीजं ह्रीं शक्ति ह्रूं कीलकं मम अघोर प्रलय काल हुंकार वीरभद्र प्रसादा सिद्ध्यर्थे या धर्मार्थ काम मोक्षार्थे या इष्ट काम्यार्थ सिद्ध्यर्थे या यक्ष राक्षस गरुड़ गंधर्व किन्नर किम पुरुष भूत प्रेत पिशाच ब्रह्म राक्षसाकर्षणोच्चाटनार्थे जपे विनियोगः। ब्रह्म राक्षसाकर्षणोच्चाटनार्थे ब्रह्म राक्षस आकर्षण उच्चाटनार्थे जपे विनियोगः।
तो इसके विनियोग के मंत्र को देखकर लगता है कि इसमें तीन चार तरह की अलग अलग मनोकामना एक साथ जोड़ दी गई है। जैसे वीरभद्र प्रसादा सिद्ध्यर्थे, यानी उनकी कृपा प्राप्ति के लिए, धर्मार्थ काम मोक्षार्थे, यानी अपनी इस मनोकामना के लिए, इष्ट काम्यार्थ सिद्ध्यर्थे, और फिर यक्ष राक्षस आदि के आकर्षण उच्चाटन आदि के लिए। तो आप इसमें अपनी कोई एक मनोकामना भी बोल सकते हैं, और नहीं तो सारी मनोकामना को एक साथ भी बोलकर विनियोग कर सकते हैं। जैसा उचित हो वैसा कर ले। अगर अलग-अलग मनोकामना बोलनी होगी तो वीरभद्र प्रसादा सिद्ध्यर्थे जपे विनियोगः बोलेंगे, या वीरभद्र प्रसादा सिद्ध्यर्थे धर्मार्थ काम मोक्षार्थे जपे विनियोगः बोल लेंगे, या वीरभद्र प्रसादा सिद्ध्यर्थे इष्ट काम्यार्थ सिद्ध्यर्थे जपे विनियोगः बोल लेंगे। तो इस तरीके से अलग-अलग विनियोग भी हो सकता है। अब करन्यास का मंत्र, अति क्रूराय अंगुष्ठाभ्याम नमः, क्रूराय तर्जनेभ्याम नमः, रुद्राय मध्यमाभ्याम नमः, रुद्रपुत्राय अनामिकाभ्याम नमः, सकल भूत प्रेत पिशाच ब्रह्म राक्षस दहनाय कनिष्ठिकाभ्याम नमः, श्री अघोर वीरभद्राय करतल कर पृष्ठाभ्याम नमः। फिर हृदय आदि न्यासः। ओम अति क्रूराय हृदयाय नमः, क्रूराय शीर्षे स्वाहा, रुद्राय शिखाय वषट्, रुद्रपुत्राय कवचाय हुम, सकल भूत प्रेत पिशाच ब्रह्म राक्षस दहनाय नेत्रत्रयाय वषट्, श्री अघोर वीरभद्राय अस्त्राय फट। यहाँ पर मैंने अपनी वीडियो में पेज नंबर भी लिखा है, ताकि जहाँ से मैंने प्राप्त किया है अगर उस पुस्तक के पेज से आप मंत्र और वर्ण आदि को देख करके मिलाना चाहें तो सुविधा होगी। जैसे लिखा है P point one zero three and, मतलब पेज हंड्रेड थ्री एंड यहाँ पे होता है। ऐसे ही बाकी स्थानों पर समझें। इति दिग्बंधः ओम भूर्भुवः स्वरोम इति दिग्बंधः, यह दिग्बंध का मंत्र है। अब ध्यानम सजल जलद नीलम चंद्रमौलिम त्रिनेत्रम समर विजय टंक चारु चर्मासी अस्त्रम। चर्मासी चर्म और असी दो अस्त्र है। चर्मासी घन घन मणिघोषः कंपयन्तं निलिम्पा कंपयन्तं निलिम्पा नचिद्विमित भद्रं वीरभद्रं प्रपद्ये। नीलं नीलाभवर्णं विकसितवदनं नीलकण्ठं त्रिनेत्रं कालं कालाग्निरुद्रं करतलकमलं खड्गखेटे कपालं भीमं भीमाट्टहासं त्रिभुवन विजयं वीरभद्रं प्रसन्नं वन्देशं शंकराख्यं सकलमुनिजन प्राण संहार वीरम प्राण संहार वीरम। अब इसके बाद पुस्तक के आधार पर कहा गया है कि ऋषियादि न्यास करना चाहिए, पंच पूजा करना चाहिए, पंच मुद्रा का प्रदर्शन करना चाहिए, फिर मूलम यानी उनके मूल मंत्र का कुछ जाप होना चाहिए। तो ऋषियादि न्यास तो मिली नहीं, तो इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं। श्री वीरभद्र जी का पूजन करें अब। ओम श्री वीरभद्राय नमः चंदन समर्पयामि। ओम श्री वीरभद्राय नमः पुष्पाणि समर्पयामि। ओम श्री वीरभद्राय नमः धूपम आघ्रापयामि। ओम श्री वीरभद्राय नमः दीपं दर्शयामि। ओम श्री वीरभद्राय नमः नैवेद्य निवेदयामि। और फिर यहाँ पर मैंने मानसिक पूजन भी जोड़ दिया है, जैसी सुविधा हो, एक कर ले दो कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। ओम लम पृथ्वी तत्वात्मकं श्री वीरभद्र प्रीत्यर्थे गंधम समर्पयामि नमः। ओम हम आकाश तत्वात्मकं श्री वीरभद्र प्रीत्यर्थे पुष्पं समर्पयामि नमः। ओम यम वायु तत्वात्मकं श्री वीरभद्र प्रीत्यर्थे धूपम आघ्रापयामि नमः। ओम रम अग्नि तत्वात्मकं श्री वीरभद्र प्रीत्यर्थे दीपं दर्शयामि नमः। ओम वम जल तत्वात्मकं श्री वीरभद्र प्रीत्यर्थे नैवेद्यं निवेदयामि नमः। ओम सम सर्वतत्वात्मकं श्री वीरभद्र प्रीत्यर्थे तांबूलम निवेदयामि नमः। यह दोनों पूजन बनाई गई है और जोड़ी गई है, पूजन में कोई दिक्कत नहीं है। सभी देवी देवताओं की पूजन इसी तरह से करते हैं। अब यहाँ पर वीरभद्र जी का मूल मंत्र दिया गया है।
ओम वीं अति क्रूराय क्रूराय रुद्राय रुद्रपुत्राय सकल भूत प्रेत पिशाच ब्रह्म राक्षस दहनाय श्री अघोर वीरभद्राय स्वाहा। ओम वीं अति क्रूराय क्रूराय रुद्राय रुद्रपुत्राय सकल भूत प्रेत पिशाच ब्रह्म राक्षस दहनाय श्री अघोर वीरभद्राय स्वाहा। तो यह मंत्र उसी पुस्तक के पेज नंबर 131 पर दिया हुआ था, इसलिए रेफरेंस में भी डाल दी गई है जानकारी के लिए। अब यहाँ से श्री वीरभद्र जी का मूल कवच प्रारंभ होता है। ओम वीं नमो भगवते श्री महाप्रलय काल अघोर वीरभद्राय त्रिनेत्र मकुटाय जटाजूट मणि मकुट भूषणाय महाभयंकर स्वरूपाय वीरभद्राय त्रिनेत्र मकुटाय युग युगांत काल प्रचंड ध्वंसनाय। ओम वीं ओम नमो भगवते श्री अघोर वीरभद्राय त्रिनेत्र मकुटाय चंद्रकलाधराय जटाजूट मणिकुंडल भूषणाय महाभयंकर स्वरूपाय महाप्रलय काल स्वरूपाय युग युगांत काल प्रचंडावतंसाय युग युगांत काल प्रचंडावतंसाय खट्वांग महाप्रलय कालाग्नि रुद्रपुत्राय खट्वांग कपाल पाश त्रिशूल डमरूक करवाल फल खड्ग धनुर्हस्ताय अनंत कर्ण कुंडलाय वासुकी कर्णाभरणाय कर्णाभरणाय कर्ण आभरणाय कर्ण में सुशोभित जेवर की तरह पहने हुए वासुकी नाग तक्षक हाराय कारकोट यज्ञोपवीताय शंखपाल घटिक सूत्राय पद्मपादपूरी कटकाय महापद्मवंदित पाद युगलाय सर्वगुणाडंबर विनोदनाय सर्वगुणाडंबर विनोदनाय। यहाँ पर तक्षक, कारकोट, शंखपाल, पद्म आदि सभी अष्ट नागों में से कुछ नाग के नाम हैं। आचार प्रतिपालनाय अनाचार संहारणाय, आचार प्रतिपालनाय अनाचार संहारणाय, अलग अलग भी बोल सकते हैं।
अद्भुत शक्ति प्रदाय मौक्तिक मुक्ताभरणाय, मौक्तिक मुक्ताभरणाय मतलब मुक्ता से सुसज्जित। दक्ष मख विध्वंसनाय सोम सूर्याग्निलोचनाय ओम श्रीं अघोर प्रलय कालाहंकार अघोर वीरभद्र ब्रह्म गृहं बंधय बंधय, विष्णु गृहं बंधय बंधय, रुद्र गृहं बंधय बंधय, रुद्र गृहं बंधय बंधय, केतु ग्रहं बंधय बंधय, इंद्र दश ग्रहं बंधय बंधय, अग्नि दश ग्रहं बंधय बंधय, यम दश ग्रहं बंधय बंधय, नैऋति दश ग्रहं बंधय, वरुण दश ग्रहं बंधय बंधय, वायुग्रहं बंधय बंधय, कुबेर दश ग्रहं बंधय बंधय, ईशान दश ग्रहं बंधय बंधय, आकाश दश ग्रहं बंधय बंधय, अवान्तर दश ग्रहं बंधय बंधय, पाताल दश ग्रहं बंधय बंधय, यक्षगणं बंधय बंधय, राक्षसगणं बंधय बंधय, राक्षसगणं बंधय बंधय, गरुड़ ग्रहं बंधय बंधय, गंधर्व ग्रहं बंधय बंधय। तो इन सभी चीज़ों के बंधन के लिए मंत्र में शब्द हैं। और ईशान, आकाश, अवान्तर, पाताल आदि सभी दिशाएं हैं। किन्नर गणम बंधय बंधय, किम पुरुष गणम बंधय बंधय, भूत गणम बंधय बंधय, प्रेत गणम बंधय बंधय, पिशाच गणम बंधय बंधय, ब्रह्म राक्षस गणम बंधय बंधय, जटी ग्रहम बंधय बंधय, कुंभिनी ग्रहम बंधय बंधय, शुंभिनी ग्रहम बंधय बंधय, बाल ग्रहम बंधय बंधय, शाकनी ग्रहम बंधय बंधय, डाकिनी ग्रहम बंधय बंधय, हाकनी ग्रहम बंधय बंधय, मोहिनी ग्रहम बंधय बंधय, कामिनी ग्रहम बंधय बंधय, वीर ग्रहम बंधय बंधय, शूर ग्रहम बंधय बंधय, लंडी ग्रहम बंधय बंधय, चंडी ग्रहम बंधय बंधय, शमशान काट टेरी ग्रहम बंधय बंधय, जल काट टेरी गृहं बंधय, रक्त काट टेरी गृहं बंधय, शुट टेरी गृहं बंधय, नाट टेरी गृहं बंधय, कन्येरी गृहं बंधय, कांचिलेरी गृहं बंधय, नाविलेरी गृहं बंधय, मुट्टेरी गृहं बंधय, मुनियेरी गृहं बंधय, चतुष्षष्टि मंत्र स्थापित ग्रहान बंधय, जटामुनि गृहं बंधय, एवल मुनि गृहं बंधय, शमशान वासुकी गृहं बंधय, नानावर्ण गृहं बंधय, नाना जाति गृहं बंधय, यानी और भी जितने तरह के ग्रह आदि हैं, जाति आदि हैं, सभी का बंधन। नानावर्ण गृहं बंधय, नाना जाति गृहं बंधय, सर्वदुष्टान ग्रहान बंधय बंधय। ओम अघोर प्रलय काला हांगकार संहार वीरभद्राय ब्रह्मांड रोम कूप विलंबिताय लोकैकनाथाय त्रैलोक्यडंबराय। ओम विम अघोर प्रलय काल हांगकार संहार वीरभद्र आगच्छ आगच्छ। आकर्षय आकर्षय, आवेशय आवेशय, अवतारय अवतारय, ल ल ल ल ल, ली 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 ली, लु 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 लु। श्री अघोर प्रलय काल वीरभद्र शीघ्रम शीघ्रम आकर्षय आकर्षय, आवेशय आवेशय, स्तंभय स्तंभय, मोहय मोहय, भ्रामय भ्रामय, भीषय भीषय, आपूरय, पारु पारु, पोक, ह्रां ह्रीं ह्रूं। श्रीं अघोर प्रलय काला हंगकार अघोर वीरभद्राय नमस्ते नमस्ते स्वाहा। ओम ओम ओम। तो इस तरह से हम लोग देख सकते हैं कि यह काफ़ी उग्र विद्या भी है। बहुत सारे ग्रह, नक्षत्र, भूत, प्रेत, बैताल, प्रेत, पिशाच सबका बंधन करने के लिए जब साधक पूजन आदि करता है, साधना आदि करता है, तो जाने अनजाने में ये शक्तियाँ भी बहुत उग्र होके तंग करने का प्रयास कर सकती हैं। इसीलिए गुरु का मार्गदर्शन अति आवश्यक है। वह भी ऐसे गुरु जिन्होंने खुद इस तरह की साधनाएं की हो और जिन्हें इस तरह की शक्तियों का साथ प्राप्त हो, तो वही सही दिशा निर्देश दे सकते हैं। पूजन आदि के बाद इस तरह की उग्र शक्तियों में क्षमा प्रार्थना आदि अवश्य ही करना चाहिए। अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।